जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। मैं Pramod Arora आप सभी का स्वागत करता हूं Rojgar with Pramod YouTube channel में। प्यारे साथियों, आज हमारा जो प्रैक्टिस सेट है यह सेट नंबर ग्यारह है। इसके पहले हम लोग दस प्रैक्टिस सेट कर चुके हैं, तो आज हम लोग ग्यारहवें प्रैक्टिस सेट पर आ चुके हैं। प्यारे साथियों, मैं पूरा विश्वास करता हूं कि आप लोगों ने हर एक प्रैक्टिस सेट देखे होंगे और हर एक क्वेश्चन का एनालिसिस भी किए होंगे और अपनी जो तैयारी है दोस्तों उसको आप लोग जांचे होंगे, परखे होंगे कि आपकी तैयारी अभी तक किस लेवल तक पहुंच चुकी है। ठीक है प्यारे साथियों, आप जानते हैं कि आपके पेपर में टोटल मैथ के उन्नीस क्वेश्चन आने के हैं, आने वाले हैं। तो इन उन्नीस क्वेश्चन में हमारा टारगेट है कि उन्नीस में से उन्नीस, हमारा हमारा जो टारगेट है यहाँ पर दोस्तों, वह टारगेट हमने रखा है कि उन्नीस में से उन्नीस नंबर लाने हैं। तो कैसे लाने हैं इस पर हम लोग काम कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप लोग इन उन्नीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन के जवाब दे पाते हैं, कितने क्वेश्चन आप बना पाते हैं, एक बार हमें आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। क्लियर है? चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर। एक बार सभी प्यारे साथी वीडियो को लाइक करके आगे बढ़ेंगे और अपने अटेंडेंस लगाएंगे दोस्तों लाइक करके। ठीक है, सभी लोग अपना अटेंडेंस लगाएंगे वीडियो को लाइक करके दोस्तों, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, चलिए आइए अगला यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिया गया है और इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि अट्ठारह हज़ार रुपये की एक राशि पर बीस प्रतिशत प्रतिवर्ष की वार्षिक दर से अर्धवार्षिक रूप से संयोजित होने पर एक वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज बताइए। क्या बताना है? एक वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज बताना है दोस्तों। देखिए दोस्तों, जो चक्रवृद्धि ब्याज होता है वह होता है सक्सेसिव सक्सेसिव चेंज। क्या होता है? सक्सेसिव चेंज होता है। बीस परसेंट ये क्या है? प्रतिवर्ष वार्षिक है, लेकिन आपसे क्या पूछा है? अर्धवार्षिक। जब अर्धवार्षिक हो जाएगा तो समय दो गुना होता है, रेट आधा हो जाता है। तो समय क्या है? एक वर्ष है तो एक का दो गुना दो हो जाएगा, और रेट क्या है? बीस प्रतिशत, तो बीस का आधा दस परसेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग ब्याज निकाल सकते हैं सक्सेसिव मेथड से। देखिए रेट क्या हो गया? दस परसेंट, तो दस प्लस दस प्लस दस गुना दस बटे सौ, दस बटे सौ। क्लियर है भाई? देखिए यहाँ से आप जीरो से जीरो कैंसिल कर देंगे, दस दस बीस और एक एक कम एक, बीस एक इक्कीस, क्या हो जाएगा यहाँ पर? इक्कीस। यह इक्कीस क्या आ गया? तो आपका जवाब होगा सर इक्कीस जो है यह चक्रवृद्धि ब्याज आ गया। क्लियर है? इस बात में कोई दिक्कत है? इक्कीस परसेंट क्या आ गया? तो आपका जवाब यही होगा कि इक्कीस परसेंट सर चक्रवृद्धि ब्याज है। तो चक्रवृद्धि ब्याज का परसेंटेज कितना है? इक्कीस परसेंट है। जो मूलधन होता है वह सौ परसेंट के बराबर होता है प्यारे साथियों। तो अट्ठारह हज़ार क्या है? सौ परसेंट के बराबर है। एक परसेंट का मान क्या हो जाएगा? तो दशमलव दो स्थान पर लगाएंगे तो एक सौ अस्सी हो जाएगा। एक परसेंट का मान देखिए सौ परसेंट का मान क्या है? तो ये सौ परसेंट का मान दोस्तों अट्ठारह हज़ार है। क्या है? अट्ठारह हज़ार है।
एक परसेंट का मान क्या हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, एक परसेंट का मान एक सौ अस्सी हो जाएगा। लेकिन आपसे पूछा है चक्रवृद्धि ब्याज बताइए, तो चक्रवृद्धि ब्याज का परसेंटेज कितना है, इक्कीस परसेंट, तो इक्कीस परसेंट का मान निकालना है, ठीक है। एक परसेंट का मान इतना एक सौ अस्सी, तो इक्कीस परसेंट का मान क्या हो जाएगा, इक्कीस गुना एक सौ अस्सी, इक्कीस गुना एक सौ अस्सी, जीरो हो जाएगा, ठीक है। अट्ठारह कम अट्ठारह हासिल का एक, अट्ठारह गुना छत्तीस एक सैंतीस, यानी सैंतीस सौ अस्सी रुपया यहाँ पर आ जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज। सैंतीस सौ अस्सी इसका चक्रवृद्धि ब्याज होगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है भाई। सैंतीस सौ अस्सी रुपया इसका चक्रवृद्धि ब्याज होगा, ऑप्शन नंबर एक। इस बात में कोई दिक्कत परेशानी है तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं, बता सकते हैं। प्यारे साथियों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमने हमेशा कहा है कि आपसे कि जब भी आप वीडियो देखने बैठते हैं तो अपने साथ में एक पेन और एक पेपर लेकर अवश्य बैठें। और दोस्तों, जो सवाल समझ में आता है वहाँ पर उस क्वेश्चन में आप लोग हमें हमें तुरंत वहाँ पर वाई लिखकर कमेंट कर देंगे। और जिस सवाल में आपको दिक्कत होती है, नहीं समझ में आते आता है, वहाँ पर आप लोग कमेंट बॉक्स में एन तुरंत लिखेंगे। क्लियर है भाई? इस बात में कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए। सभी लोग ईमानदारी से जुड़े हैं तो ईमानदारी से दोस्तों अपनी तैयारी भी करनी होगी, ठीक है भाई। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर लेते हैं। चलिए भाई, दूसरा प्रश्न यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर लिया जा रहा है। और देखिए दोस्तों, ये जो वैकेंसी है बहुत बड़ी वैकेंसी है, तो इसमें बहुत बेहतरीन चांस है सेलेक्ट होने का। इसलिए मैं आप लोगों से कहूँगा कि आप लोग ईमानदारी से जितना भी दिन बचा हुआ है आप लोग ईमानदारी से तैयारी कर लेंगे तो कहीं ना कहीं सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, दूसरा नंबर प्रश्न, अट्ठाईस हज़ार अंकित मूल्य वाली एक वॉशिंग मशीन को पंद्रह प्रतिशत और दस प्रतिशत के दो क्रमिक छूट पर बेचा जाता है। पंद्रह परसेंट और दस परसेंट के दो क्रमिक छूट पर बेचा जाता है और नगद भुगतान के लिए पाँच परसेंट की अतिरिक्त छूट भी पेश की जाती है। नगद भुगतान पर वॉशिंग मशीन का विक्रय मूल्य कितना होगा? अगर दोस्तों नगद भुगतान करते हैं तो वॉशिंग मशीन का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपसे पूछा गया है। वॉशिंग मशीन का अंकित मूल्य क्या है, तो आपका जवाब होगा सर अट्ठाईस हज़ार रुपये है। क्या है? अट्ठाईस हज़ार। इस अट्ठाईस हज़ार पर सबसे पहले दो क्रमिक छूट दिया गया है, पंद्रह परसेंट और दस परसेंट। पंद्रह परसेंट का छूट दिया जाएगा तो आपका जवाब होगा बिकेगा कितना में, तो पचासी परसेंट में, पचासी बट्टे सौ। ठीक है भाई। अगल आगे दस परसेंट का छूट दिया गया है तो कितना में बिक जाएगा दोस्तों, तो दस सौ माइनस दस यानी नब्बे परसेंट पर यह पर बिकेगा। लेकिन दोस्तों जब नगद भुगतान करते हैं तो वहाँ पर पाँच परसेंट की अतिरिक्त छूट मिलती है, तो पाँच परसेंट अतिरिक्त छूट मिलने का मतलब पंचानवे परसेंट पर सामान को बेचा गया। क्लियर? ये ये क्या हो गया, ये हो गया इसका विक्रय मूल्य। ठीक है भाई, ये इसका विक्रय मूल्य निकल गया। यहाँ से आप जीरो से जीरो काट सकते हैं, दो दो चार, चार जीरो ऊपर कट जाएगा। यहाँ पर देखिए कट गया, पाँच से काटिए सत्रह पंजे पचासी, सत्रह बार में कैंसिल, पाँच से काटिए यहाँ पर, पाँच से काटेंगे तो बीस पाँचे सौ होता है, पाँच से काटेंगे तो उन्नीस पच्चीस पंचानवे, उन्नीस बार में कैंसिल होगा, और पाँच से काटेंगे तो पाँच चौको बीस, चार बार में कैंसिल होगा। चार से काटेंगे चार एक कम चार, चार सत्ते अट्ठाईस हो जाएगा दोस्तों। अब आपको करना क्या है, सात गुणे सत्रह गुणे नौ गुणे उन्नीस करने हैं, लेकिन दोस्तों गुणा भी नहीं करना है, आपको इकाई अंक चेक कर लेने हैं। इकाई अंक देखिए क्या हो, होगा यहाँ पर, देखिए नौ, यहाँ पर नौ इकाई अंक है, नौ का नौ में गुना नौ नौ इक्यासी, इकाई अंक एक हो जाएगा। एक का गुना सात में करेंगे सात एक कम सात, सात का गुना सात में करेंगे सात सात उनचास, इकाई का अंक क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो जिस ऑप्शन का इकाई का अंक नौ होगा वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर तीन देख लीजिए आप लोग, ऑप्शन नंबर तीन में इस इकाई का अंक क्या है, तो नौ है, और ये होगा इसका राइट आंसर। इस बात में कोई दिक्कत परेशानी प्यारे साथियों सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। एक बार सभी प्यारे साथी कमेंट करेंगे, भारत माता की जय लिखेंगे कमेंट बॉक्स में, और कहानी आगे समझते हैं। चलिए चलिए ठीक है भाई, चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और प्रश्न नंबर तीन है आपके सामने। विभाज्यता का नियम पर आधारित यह क्वेश्चन बड़े ही बड़े ही लाजवाब प्रश्न है, आपके सामने दिया गया है। देखिए दोस्तों, इस प्रश्न में कहा गया है कि यदि एक सौ तेईस चार ए छः अट्ठारह से विभाज्य है तो ए का मान क्या होगा। क्या बोला गया है, एक दो तीन चार, और यहाँ पर क्या दिया गया है, ए दिया गया है, इसके बाद क्या है, छः है। ये किससे विभाज्य है, तो ये सर अट्ठारह से विभाज्य है, तो ए के स्थान पर क्या होगा। अब अट्ठारह के विभाज्यता का नियम तो ना आप जानते ना मैं जानता हूँ, लेकिन दोस्तों हम इतना जरूर जानते हैं कि अट्ठारह को लिख सकते हैं दो गुना नौ, दो गुना नौ लिख सकते हैं। क्लियर है। देखिए अगर दो से विभाज्यता का नियम लगाएंगे, तीन नौ का विभाज्यता का नियम लगाएंगे, अगर दोनों विभाज्यता का नियम फॉलो करा देंगे तो ए का मान रखने पर जो भी अंक रखेंगे तो दोनों का विभाज्यता के नियम पर फॉलो करना चाहिए। दो का विभाज्यता का नियम कहता है कि अगर इकाई का अंक सम है तो वह दो से कट जाती है, तो छः क्या है, एक सम संख्या है, तो ये तो दो से कटेगी। इसके बाद नौ का विभाज्यता का नियम कहता है इसका अंकों का योग नौ से कटना चाहिए, अगर अंकों का योग नौ से कट गया तो वह पूरी संख्या भी नौ से कट जाएगी। क्लियर है। चलिए करते क्या है, आपको अंकों को जोड़ के नौ बनाना होता है, नौ जहाँ बनेगा वहीं ख़त्म कर देंगे हम लोग। छः तीन नौ खत्म हो जाएगा, चार दो छः एक सात, सात को नौ बनाने के लिए सात प्लस ए है, सात प्लस ए बट्टे नौ, यानी सात को नौ बनाने के लिए आप कितना जोड़ेंगे तो दो जोड़ेंगे। सात को नौ बनाने के लिए ए के स्थान पर क्या रखना पड़ेगा, तो आपको दो रखना पड़ेगा, तभी जाके नौ बन सकता है। ठीक है भाई, तो ए के स्थान पर क्या रखना पड़ेगा, दो। क्या रखेंगे भाई, दो रखेंगे, ऑप्शन नंबर एक।
ऑप्शन नंबर एक। चलिए, उम्मीद करता हूं कि सभी भाइयों को सवाल समझ में आ गए होंगे। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार है दोस्तों आपके सामने। आइए यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं। क्या दिया गया भैया, यदि x प्लस वाई का तीस प्रतिशत बराबर है x माइनस वाई के साठ परसेंट के, तो y x का कितना प्रतिशत है? क्या बोला गया, y x का कितना प्रतिशत है। एक बार सभी लोग देखिए, परसेंट से परसेंट कैंसिल होगा, परसेंट से परसेंट कैंसिल होगा, तीस एक कम तीस और तीस दूना साठ हो जाएगा दोस्तों, तीस दूना साठ हो जाएगा। X plus Y, x plus Y बटे यक्स माइनस वाई बराबर क्या हो जाएगा, देखिए यक्स प्लस वाई का मान ये होगा यानी दो हो जाएगा, और यक्स माइनस वाई का मान ये हो जाएगा यानी एक हो जाएगा। यहाँ से आप यक्स वाई का मान निकालिए, यक्स बटे वाई का मान निकाल लीजिए दोस्तों, दोनों को जोड़ दीजिए, ऊपर लिखिए, दोनों को घटा के नीचे लिखिए दोस्तों, ठीक है। दोनों को जोड़ के ऊपर और दोनों को घटा कर नीचे लिखा जाएगा। यहाँ पर बोला गया है कि y x का कितना प्रतिशत है, किसके साथ का लगा है, तो आपका जवाब होगा सर y के सॉरी यक्स के साथ का लगा है। किसके साथ, यक्स के साथ का लगा है। और जिस संख्या के साथ का लगा होता है वह हर में लिखी जाती है। यक्स का मान क्या है, यक्स का मान दोस्तों तीन, वाई का मान एक है। यक्स के साथ का लगा है तो नीचे तो हो जाएगा तीन, तो ऊपर क्या होगा, एक हो जाएगा। क्लियर। एक बटे तीन यह भिन्न है, भिन्न को परसेंट बदलने के लिए सौ से गुना करते हैं, तो सौ से जब गुना कर, करेंगे तो इसका जो आंसर आ जाएगा वह तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट हो जाएगा। क्या होगा, तैंतीस दशमलव तीन तीन परसेंट, जो कि ऑप्शन नंबर डी यानी चार इसका राइट हो जाएगा। क्लियर है। एक बार सभी प्यारे साथी हमें कमेंट करके बताएंगे, क्या इस सवाल में कोई दिक्कत आपको है, क्या इस सवाल में दोस्तों आपको कोई दिक्कत परेशानी है। चलिए आगे बढ़ते हैं भैया, अगला प्रश्न लेते हैं। और ये पांचवा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है, कुछ इस प्रकार से दिया गया है। पढ़िए दोस्तों सवाल को एक बार सभी लोग पढ़ के समझिए। सबसे पहला काम आपका है कि सवाल को समझना है। देखिए सवाल जब तक समझ में नहीं आएगा तब तक आप इसका आंसर भी नहीं बता पाएंगे, तो इसलिए आप लोग सवाल को आसानी से और बड़े ध्यान से दोस्तों पढ़िए, पहले नंबर उसको समझिए क्या कहना चाहता है सवाल। इसमें कहा गया है कि एक खेल के मैदान की परिधि क्या है, चौवालीस सेंटीमीटर है। एक खेल के मैदान की परिधि क्या है दोस्तों, चौवालीस सेंटीमीटर है। याद रखिएगा, अगर पेरीमीटर यानी परिधि चौवालीस सेंटीमीटर होता है तो इसकी जो रेडियस यानी त्रिज्या होती है प्यारे साथियों वह सात होता है। क्या होता है, तो सात होता है। तो त्रिज्या क्या हो जाएगी, सात सेंटीमीटर हो जाएगी। क्लियर है। त्रिज्या क्या होगा, तो सात सेंटीमीटर हो जाएगा। और आगे इसमें और बोला गया है, इसके चारों ओर बाहर से चार सेंटीमीटर की चौड़ाई वाला एक, एक वृत्तीय पथ है, तो वृत्तीय पथ के वृत्तीय पथ का क्षेत्रफल बताइए। कुछ इस प्रकार से फिगर बनेगा आपका, देखिए कुछ इस प्रकार से फिगर होगा। यहाँ पर यह एक क्या है, वृत्त है। अभी इसका यहाँ पर देखिए वृत्त इसका वास्तविक ये है, ठीक है भाई, इसका जो वास्तविक वृत्त कौन है, ये है, ये है, जिसकी त्रिज्या है कितना, सात सेंटीमीटर। त्रिज्या क्या है, तो इसकी त्रिज्या क्या है दोस्तों, सात सेंटीमीटर। क्लियर है। और यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी चौड़ाई क्या है, चार सेंटीमीटर। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल लंबाई कितना हो जाएगा, सात चार ग्यारह सेंटीमीटर। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर दो वृत्त बन रहा है और ये हिस्सा जो आप देख रहे हैं, ये वाला हिस्सा, ये क्या है, ये बाहरी जो रास्ता है वो यही रास्ता है दोस्तों, ये बाहरी रास्ता है। क्लियर है। तो इसी रास्ते का क्षेत्रफल आपसे पूछा गया है, तो कैसे निकालिएगा, इसमें दो वृत्त बन रहा है, एक बड़ा बन रहा है बाहर वाला, एक अंदर छोटा वाला बन रहा है। तो बाहर वाले वृत्त के क्षेत्रफल में से आप छोटे वाले वृत्त का क्षेत्रफल घटाएंगे तो ये वाला हिस्सा बच जाएगा। क्लियर है, ये वाला हिस्सा बच जाएगा, यानी रास्ते का क्षेत्रफल बच जाएगा। तो बाहरी वृत्त का क्षेत्रफल माइनस आंतरिक वृत्त का क्षेत्रफल कर देंगे, आंसर आपके सामने हो जाएगा। देखिए बाहरी वृत्त का क्षेत्रफल पाई, वृत्त कोई भी है, पाई आर स्क्वायर उसका क्षेत्रफल होता है, pi r square minus pi r square. यहाँ से आप पाई कॉमन ले लेंगे अगर, तो कोष्टक में बचेगा क्या चीज़, आर स्क्वायर माइनस का आर स्क्वायर. क्लियर. यहाँ से a square minus b square का नियम लगा देंगे अगर, तो पाई एक कोष्टक में आर प्लस आर और एक कोष्टक में आर माइनस का आर. पाई तो होगा करेगा, आर प्लस आर करेंगे, यानी टोटल क्या है ग्यारह है, कैपिटल आर का मान क्या है ग्यारह है, स्मॉल आर का मान क्या है सात है, तो ग्यारह सात अट्ठारह हो जाएगा दोस्तों। क्या होगा अट्ठारह, ग्यारह में से सात घटाएंगे तो क्या बचेगा चार बचेगा, अट्ठारह चौक बहत्तर हो जाएगा, यानी बहत्तर पाई इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या होगा बहत्तर पाई, बहत्तर पाई इसका राइट आंसर है दोस्तों, ऑप्शन नंबर एक। क्लियर है? बताइए दोस्तों, सभी लोग एक बार बताएंगे क्या इस सवाल में आपको कोई दिक्कत है। आगे बढ़े भाई, अगला क्वेश्चन देख लीजिए। प्रश्न नंबर छः है प्यारे साथियों आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार से, आइए समझते हैं। यहाँ पर दिया क्या गया है, तीन संख्याएं हैं, पहली संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। तीन संख्या है दोस्तों, एक संख्या हम मान लेते हैं ए है, एक संख्या बी है और एक संख्या क्या है, तो एक संख्या सी है। पहली जो संख्या है दूसरी की तीन गुनी है, जो पहली संख्या है दूसरी की तीन गुनी है, अगर दूसरी एक है तो पहली संख्या क्या होगा, तीन होगा दोस्तों। और तीसरी संख्या पहली की तीन चौथाई है, तीसरी जो संख्या सी है वो पहली की तीन चौथाई है, तो अगर पहली पहली जो है चार होगा तो तीसरी क्या होगा, तीन हो जाएगा।
ठीक है, बताइए कोई दिक्कत? अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर पहली संख्या यहाँ पर क्या है, तीन है, और यहाँ क्या कर रहा है, चार है। तो इसको आप बराबर कर दीजिए। बराबर करने का मतलब इसमें आप चार से गुना कर दीजिए, चार से यहाँ भी तो चार से यहाँ भी, और यहाँ पर चार को तीन से गुना कर दीजिए आप। ठीक है, इसका लघुत्तम निकाल लेंगे, चार और तीन का लघुत्तम बारह होगा, तो तीन को बारह बनाने के लिए चार से गुना करेंगे और चार को बारह बनाने के लिए तीन से गुना करेंगे, तीन से गुना यहाँ भी कर देंगे आप। क्लियर? तो गुना करते ही क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा ए का मान बारह, बारह होगा संबंध है, यहाँ से चार कम चार हो जाएगा और तीन तिया यहाँ पर नौ हो जाएगा दोस्तों, तीन तिया नौ हो जाएगा। क्या कहा गया है, यदि तीनों संख्याओं का औसत 125 है, औसत क्या होता है, तीनों संख्याओं का योग बटे संख्या, तो बारह चार सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस बटे तीन बराबर कितना है, 125 है। क्या है दोस्तों, 125 है। ठीक है, तो 25 से काटेंगे तो 25 एक कम 25, 25 पंजे 125, एक अनुपात का मान क्या हो जाएगा, तीन गुना पाँच यानी पंद्रह। एक अनुपात का मान क्या हो जाएगा, तो पंद्रह हो जाएगा। आपसे पूछा है दूसरी सबसे बड़ी संख्या बताइए, पहली बड़ी संख्या बारह है, दूसरी सबसे बड़ी संख्या क्या है, नौ है, तो नौ का मान निकालना है, नौ से गुना कर दीजिए दोनों साइड में। ठीक, पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर एक। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन, सातवां प्रश्न है दोस्तों। प्रश्न नंबर सात है आपके सामने, यहाँ पर इस प्रकार से बोला गया है कि राजेश पहले 160 किलोमीटर की यात्रा चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से और अगले 160 किलोमीटर की यात्रा 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, चाल से तय करता है, तो यात्रा के पहले 320 किलोमीटर के लिए औसत चाल बताइए कितना होगा। यहाँ पर क्या है, दूरी समान दिया गया है, पहला 160 किलोमीटर है, पहले 160 किलोमीटर, दूसरे 160 किलोमीटर, दूरी सेम है। जब दूरी सेम है तो दोस्तों औसत चाल निकालने का जो तरीका होता है टू यक्स वाई बटे यक्स प्लस वाई, ठीक है, पहला चाल गुना दूसरा चाल का दो गुना बटे दोनों चालों का योगफल कर देंगे, तो क्या होगा यहाँ पर दो गुना चौंसठ गुना अस्सी बटे में चौंसठ और अस्सी क्या हो जाएगा, आठ छः चौदह, एक सौ चौवालीस हो जाएगा दोस्तों, एक सौ चौवालीस। सोलह से काट दीजिए आप लोग, सोलह नवा एक सौ चौवालीस और सोलह चौको चौंसठ, चार बार में कट जाएगा। ठीक है, चार दूनी आठ, आठ अठाएँ चौंसठ, यानी छः सौ चालीस बट्टे यहाँ पर क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। नौ से भाग देंगे तो नौ सात तिरसठ, नौ सात तिरसठ बचेगा क्या, एक नौ और नौ एक कम नौ, यानी इकहत्तर दशमलव एक एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या होगा, इकहत्तर दशमलव एक एक, ऑप्शन नंबर एक। ठीक है भैया, इकहत्तर दशमलव एक एक इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया गया है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखिए, पढ़िए दोस्तों सवाल को एक बार सभी लोग पढ़िए, एक बार सभी लोग इस सवाल को पढ़िए। क्या कहना चाहता है सवाल? चौदह लीटर दो सौ अस्सी मिलीलीटर संतरे का रस और अट्ठारह लीटर आठ सौ तीस मिलीलीटर गाजर का रस एक साथ मिलाया गया। जब एक साथ मिलाएंगे टोटल क्या हो जाएगा, टोटल कितने इसके इसका मात्रा हो जाएगा यहाँ पर देखिए, चौदह लीटर, लीटर को आप मिलीलीटर में बदलेंगे तो एक हज़ार से गुना करेंगे तो चौदह हज़ार दो सौ अस्सी मिलीलीटर हो जाएगा। चौदह हज़ार दो सौ अस्सी मिलीलीटर ये तो हो गया क्या चीज़, संतरे का रस। और अट्ठारह हज़ार आठ सौ तीस मिलीलीटर गाजर का रस, अट्ठारह हज़ार तीन आठ सौ, अट्ठारह हज़ार आठ सौ तीस मिलीलीटर एक गाजर का रस हो गया। दोनों को मिला दिया गया तो रस कितना बन गया यहाँ पर देखिए, जीरो आठ तीन ग्यारह और आठ दो दस एक ग्यारह और आठ चार बारह एक तेरह दो एक तीन, तैंतीस हज़ार एक सौ दस। क्या हो गया, तैंतीस हज़ार एक सौ दस लीट मिलीलीटर रस टोटल हो गया। अब इसमें कहा कि इस मिश्रण को क्या बोला गया, देखिए इस मिश्रण को पंद्रह बोतलों में भरा गया था, जिनमें प्रत्येक में डेढ़ लीटर मिश्रण, डेढ़ लीटर आता है। देखिए अगर पंद्रह लीटर में जब आप भरेंगे इसको, पंद्रह लीटर में जब आप भरेंगे, पंद्रह लीटर सॉरी पंद्रह बोतल में जब आप इसको भरेंगे, हर एक बोतल में कितना लीटर आता है, तो एक दशमलव एक, एक दशमलव पाँच, यानी डेढ़ लीटर एक बोतल में रस आता है। ठीक है भाई, तो कितना रस हो गया टोटल, दो सौ पच्चीस हो जाएगा, दो सौ पच्चीस, पंद्रह का इसका दो सौ पच्चीस, दशमलव एक स्थान पर लगाएंगे। लेकिन ये तो लीटर में है, मिलीलीटर में बदलेंगे सौ से सॉरी एक हज़ार से गुना कर देंगे यहाँ पर। ठीक, एक हज़ार से गुना करेंगे तो दशमलव जो है एक जीरो से ख़त्म हो जाएगा, तो हो जाएगा क्या यहाँ पर बाईस पाँच सौ, बाईस पाँच सौ, यानी बाईस, बाईस हज़ार पाँच सौ मिलीलीटर संतरा रस को भर दिया गया है। तो पूछा है कितना मिश्रण शेष रह रहा, मतलब कितना मिश्रण अभी बच गया है भरने से, कितना मिश्रण जो है अभी बच नहीं भरा गया है, बोतलों में बच गया है, ये निकालना है। तो बाईस हज़ार पाँच सौ मिलीलीटर तो भरा गया है, कितना में से, तैंतीस हज़ार एक सौ दस में से, तो कितना बच गया देखिए, घटा दीजिए इसको, बाईस हज़ार पाँच सौ घटाइएगा तो क्या बचेगा यहाँ पर, घटा दीजिए दोस्तों, जीरो एक, ग्यारह में से पाँच गया तो छः और जीरो यहाँ पर तीन में से दो गया तो एक, यानी दस हज़ार छः सौ दस मिलीलीटर मिश्रण भी बचा है। दस हज़ार छः सौ दस का मतलब होता है एक हज़ार से भाग देंगे तो दस लीटर छः सौ दस मिलीलीटर इसका सही उत्तर होगा। क्या होगा? दस लीटर छः सौ दस मिलीलीटर अभी मिश्रण क्या है, शेष बचा है, नहीं भरा गया है। तो किसमें है? ऑप्शन नंबर चार में दिया गया है, ये इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है नहीं क्लियर है? एक बार सभी लोग कमेंट करके बताएंगे भैया, एक बार सभी लोग कमेंट करके बताएंगे क्या इस सवाल में कोई दिक्कत परेशानी है आपको। चलिए आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला प्रश्न नंबर नौ आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से दिया गया है। एक पुरुष 45 लीटर पेट्रोल बासठ रुपये प्रति लीटर की दर पर और 30 लीटर केरोसिन 25 रुपये प्रति लीटर की दर पर खरीदता है। वह दोनों को मिला देता है और फिर इस मिश्रण को पेट्रोल के रूप में उल्लेख करते हुए बेचता है। दोस्तों, तो प्रत्येक लीटर जो वह बेचता है उस पर 30% का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे प्रति लीटर को किस कीमत पर बेचना चाहिए। करता क्या है यहाँ पर दुकानदार, 45 लीटर उसने पेट्रोल खरीद कर लाया जो कि बासठ रुपये प्रति लीटर का दाम है उसका। तो 45 लीटर उसने पेट्रोल खरीदा है बासठ रुपये लीटर के हिसाब से, तो टोटल पैसा कितना खर्चा हो गया उसका खरीदने में। देखिए पाँच दूना दस, चार दूनी आठ और छः पंजे तीस, अड़तीस और एक उनतालीस का नौ हासिल का तीन, छः चौको चौबीस, चौबीस तीन सत्ताईस, सत्ताईस सौ नब्बे रुपये। कितना? तो सत्ताईस सौ नब्बे रुपये। ठीक है, केरोसिन कितना खरीदा? तीस लीटर पच्चीस रुपये के हिसाब से, तो पच्चीस तिया पचहत्तर, सात सौ पचास रुपये केरोसिन पर उसने पैसा खर्च किया है खरीदने में। उसने टोटल पैसा कितना खरीद खर्च कर दिया खरीदने में? जीरो नौ पाँच चौदह एक, सात सौ चौदह एक पंद्रह और दो एक तीन, पैंतीस सौ चालीस रुपये। कितना? तो पैंतीस सौ चालीस रुपये उसने टोटल पैसा खर्च कर दिया है खरीदने में। और पैंतीस सौ चालीस रुपये में दोस्तों, पैंतीस सौ चालीस रुपये में उसने दो चीज़ें मिला के ख़रीदा है। पैंतालीस लीटर पेट्रोल है तो तीस लीटर क्या है? केरोसिन है। तो हर एक लीटर इसको मिला दिया है। अभी जब इसको मिला देगा तो हर एक लीटर का जो विक्रय मूल्य होगा दोस्तों, हर एक लीटर का जो क्रय मूल्य होगा कितना निकल के आ जाएगा? पैंतीस सौ चालीस रुपये इसका क्या है? टोटल कीमत है। टोटल कितना लीटर इसमें मिलाया गया है? पैंतालीस प्लस का तीस यानी पचहत्तर लीटर।
पचहत्तर लीटर इसमें मिला दिया गया है। तो ये हो गया प्रत्येक एक लीटर का, हर एक लीटर का क्रय मूल्य, हर एक लीटर का क्रय मूल्य, यानी प्रत्येक लीटर का क्रय मूल्य जो कि सौ परसेंट के बराबर है। लेकिन हमें कहा है कि तीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए इसे कितना में बेचना चाहिए हर एक लीटर को। तो हर एक लीटर को बेचना है हमें तीस परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए, यानी एक सौ तीस परसेंट पर। तो इसका एक सौ तीस परसेंट निकाल दीजिए, आपका आंसर निकल जाएगा दोस्तों। ठीक है, यहाँ से दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। ठीक ठीक है, कोई दिक्कत है यहाँ पर? यहाँ पर आप तीन से काटेंगे तो तीन से काटिए पच्चीस दिया पचहत्तर, ठीक है, तीन से काटेंगे तीन एकम तीन, तीन एकम में तीन, दो तीन आठ चौबीस, ये हो जाएगा। ठीक है भाई, तो तेरह आठे एक सौ चार, तेरह अट्ठे एक सौ चार के चार हासिल का दस, तेरह एकम तेरह दस तेईस के तीन हासिल का दो, तेरह एकम तेरह दो पंद्रह बटे पच्चीस, पच्चीस, पच्चीस से भाग दे दीजिए, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, छः बार में जाएगा, छः बार में जाएगा दोस्तों, बचेगा क्या दो। तेरह अट्ठे एक सौ चार के चार हासिल का होगा दोस्तों दस, और तेरह एकम तेरह, तेरह दस तेईस के तीन हासिल का, तेईस के तीन हासिल का दो, तेईस के तीन हासिल का क्या हो जाएगा तो दो हो जाएगा। ठीक है, और तेरह कम तेरह दो पंद्रह, यानी पंद्रह सौ चौंतीस बट्टे पच्चीस हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, पंद्रह सौ चौंतीस बट्टे पच्चीस, क्लियर है भैया। पच्चीस से काटेंगे इसको तो पच्चीस एक कम पच्चीस, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, छः बार में जाएगा। ठीक है, बचेगा तीन, हो जाएगा चौंतीस, पच्चीस एक कम पच्चीस, यानी इकसठ दशमलव कुछ आएगा, इकसठ दशमलव कुछ एक ही ऑप्शन में है इकसठ दशमलव तीन छः, और ये होगा इसका राइट आंसर, आंसर। क्लियर है, इकसठ दशमलव तीन छः इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बताइए भैया, इस प्रश्न में कोई दिक्कत है, आपको कोई समस्या है तो आप लोग हमें बता सकते हैं। क्लियर है, आगे बढ़े भैया। अगला क्वेश्चन, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यहाँ इस प्रकार से दिया गया है। दसवां प्रश्न है दोस्तों, देखिए कहा गया है, इस प्रश्न में कहा गया है कि एक ठोस बेलन को पिघलाकर ठोस घन बनाए गए हैं। बेलन के आधार की त्रिज्या चौवालीस सेंटीमीटर है, ऊंचाई दोस्तों चौदह सेंटीमीटर है। यदि घन की भुजा ग्यारह सेंटीमीटर है तो कितने घन बनाए बनेंगे, कितने घन बनेंगे यहाँ पर यह आपसे पूछा गया है।
चलिए, जब दोस्तों एक वस्तु को पिघलाकर कोई दूसरा वस्तु बनाया जाता है तो उसका आयतन हमेशा नियत रहता है। तो बेलन का आयतन और घन का आयतन आपस में क्या होंगे? बराबर होंगे। बेलन का आयतन का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच होता है। ये किसके बराबर हो जाएगा? घन के आयतन के। तो घन का आयतन क्या होता है? ए का क्यूब। कितने घन बनाए जाएंगे? तो आपका जवाब होगा सर एन घन बनाए जाएंगे। एन घन बनाए जाएंगे तो एन का गुना कर देंगे। पाई का मान रखेंगे बाईस बटे सात। यहाँ पर पाई का मान क्या रखेंगे? तो बाईस बटे सात रखेंगे। आर का मान चौवालीस है तो चौवालीस गुना चौवालीस दो बार, क्योंकि स्क्वायर है। क्लियर। एच का मान कितना है? तो चौदह है दोस्तों। एच का मान क्या है? चौदह है, बराबर ए का क्यूब। ए का क्यूब मतलब ए का मान कितना है? तो ग्यारह है। तो यहाँ से हम कहेंगे कि ग्यारह का क्यूब यानी ग्यारह का गुना तीन बार, ग्यारह गुना ग्यारह गुना ग्यारह गुना एन, और एन का मान हमें निकालना है। यहाँ से आप काट पीट मचाएंगे तो देखिए सात दूना चौदह, दो बार में यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा यह, ठीक है, दो बार में यहाँ से ये कैंसिल होगा। और ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह चौवालीस चार बार में कटेगा, ग्यारह से काटेंगे चौवालीस चार बार में कटेगा, और ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह दूना बाईस दो बार में यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा। क्लियर है। देखिए दो चौको आठ चौको बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ, क्या होगा? चौंसठ। एन का मान प्यारे साथियों, एन का मान हो जाएगा चौंसठ। तो कितने घन बनाए जाएंगे? तो आपका जवाब होगा सर चौंसठ घन बनाए जाएंगे, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया गया है। कितने घन बनेंगे? तो चौंसठ घन बनेंगे, ऑप्शन नंबर एक इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न देखिए। एक लंबवृत्तीय शंकु के आधार की त्रिज्या और तिर्यक ऊंचाई का योग उनचास सेंटीमीटर है। क्या दिया गया है? त्रिज्या यानी आर प्लस तिर्यक ऊंचाई यानी एल का योग कितना दिया है? तो उनचास सेंटीमीटर यहाँ पर दिया गया है। क्लियर है। यदि कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल अट्ठारह सौ अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसकी ऊंचाई क्या होगा? पाई का मान बाईस बटे सात लेना है। कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है शंकु का? पाई आर एल प्लस का पाई आर स्क्वायर. ठीक है, यहाँ से जब आप कॉमन लेंगे, यहाँ पर आर पाई आर कॉमन लेंगे, पाई आर कॉमन लेंगे तो एल प्लस का आर बचेगा बराबर किसके है यह? देखिए ये किसके बराबर दिया गया भैया? यह अट्ठारह सौ अड़तालीस के बराबर दिया गया है, अट्ठारह सौ अड़तालीस के बराबर हो जाएगा। क्लियर, इस बात में कोई दिक्कत है आपको? चलिए इसको काटेंगे, काटेंगे अभी मान रखेंगे हम लोग। पाई का मान बाईस बटे सात, पाई का मान दोस्तों बाईस बटे सात इंटू are, और एल प्लस आर का मान क्या होगा? तो एल प्लस आर का मान क्या है? तो उनचास है, बराबर कितना? अट्ठारह सौ अड़तालीस।
सात से काटेंगे दोस्तों, सात से काटेंगे सात सात उनचास, ठीक है, और ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह से काटेंगे ग्यारह एक कम ग्यारह, सात बटे एक बचेगा तो ग्यारह छक्का छाछठ और आठ बचेगा ग्यारह आठे अट्ठासी। सात से काटेंगे इसको और सात से काटेंगे तो सात दूनी चौदह, दो बचेगा सात चौक अट्ठाईस, दो से भाग देंगे यहाँ पर, दो से तो बारह बारह में यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा। यानी आर का मान क्या हो गया दोस्तों, तो आर का मान हो गया बारह सेंटीमीटर। त्रिज्या कितना निकल गया, तो त्रिज्या दोस्तों बारह सेंटीमीटर यहाँ पर आ गया। आपसे ऊंचाई पूछा है, आपसे क्या पूछा है दोस्तों, ऊंचाई पूछा गया है। क्लियर। तो त्रिज्या का मान बारह है तो एल का मान क्या हो जाएगा, यहाँ से आप एल का मान निकाल सकते हैं, ठीक, एल का मान निकाल सकते हैं। देखिए उनचास में से आप बारह घटा दीजिए तो क्या होगा भैया, सत्ताईस, सॉरी सैंतीस, कितना सैंतीस। तो ऊंचाई जो तिर्यक ऊंचाई है दोस्तों यह हो जाएगा सैंतीस, कितना सैंतीस। अब हमसे पूछा है ऊंचाई क्या होगा, तो आप जानते हैं कि यल का स्क्वायर बराबर एच का स्क्वायर प्लस का आर का स्क्वायर। यल का स्क्वायर माने यानी सैंतीस का स्क्वायर करेंगे, सैंतीस का स्क्वायर करेंगे दोस्तों, सैंतीस का स्क्वायर बराबर एच का स्क्वायर और प्लस का आर का स्क्वायर, are कितना है तो यहाँ पर बारह है, तो बारह का स्क्वायर करेंगे, ठीक। सैंतीस का स्क्वायर क्या होगा बताइए दोस्तों, सैंतीस का स्क्वायर कितना होगा, सैंतीस का दोस्तों स्क्वायर आ जाएगा तेरह सौ उनहत्तर, कितना तेरह सौ उनहत्तर, तेरह सौ उनहत्तर बराबर एच का स्क्वायर प्लस एक सौ चौवालीस। एच स्क्वायर का मान क्या होगा, तेरह सौ उनहत्तर में से एक सौ चौवालीस घटाएंगे तो क्या होगा भैया, देखिए पाँच, छः में से चार गया तो दो, तीन में से दो गया तो ए, तीन में से एक गया तो दो और यहाँ पर एक, बारह सौ पच्चीस। तो एच का मान क्या हो जाएगा, तो एच का मान दोस्तों हो जाएगा पैंतीस। बारह सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना होगा तो पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। तो पैंतीस ऊंचाई होगा इसका, पैंतीस सेंटीमीटर, जो कि ऑप्शन नंबर दो इसका सही हो जाएगा, ठीक है भाई, पैंतीस सेंटीमीटर। क्लियर है। चलिए उम्मीद है कि सभी लोगों को सवाल समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रश्न नंबर बारह।
चार घंटियां एक साथ आठ बजे पूर्वाह्न पर बजना शुरू करती हैं और फिर प्रत्येक क्रमशः पाँच सेकेंड, छः सेकेंड, सात सेकेंड और आठ सेकेंड के अंतराल पर बजती हैं। सात घंटे की शिफ्ट में वे कितनी बार एक साथ बजेंगी दोस्तों? सात घंटे का शिफ्ट है तो कितनी बार एक साथ बजेंगी? तो पहले ये निकालिए कि दोस्तों वह कब एक साथ बजेंगे, कितने मिनट पर एक साथ बजेंगी, ठीक है, कितने मिनट पर एक साथ बजेंगी दोस्तों। तो क्या करिए, पाँच छः सात और आठ का एलसीएम निकाल लीजिए। क्या करिए भैया, पाँच छः सात और आठ का एलसीएम निकालिए। देखिए इसका एलसीएम निकालेंगे तो आठ पंजे चालीस यहाँ पर हो जाएगा, क्या होगा, चालीस चालीस गुना सात तिया इक्कीस, ये होगा इसका एलसीएम, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ से जीरो चार एक कम चार, चार दूनी आठ, इसका लघुत्तम ये हो गया। ये सेकंड में है, इसको आप मिनट बदलिए, साठ से भाग कर दीजिए, जीरो से जीरो कटेगा, छः से काटिए, छः एक कम छः और छः चौको चौबीस, यानी चौबीस चौदह मिनट, कितना होगा, चौदह मिनट। चौदह मिनट में घंटियां एक साथ बजेंगी, चौदह मिनट में घंटियां एक साथ बजेंगी, हर चौदह चौदह मिनट में घंटियां एक साथ बजेंगी। तो सात शिफ्ट, सात घंटे हैं, सात घंटा में सात घंटे की शिफ्ट है, तो सात घंटे की शिफ्ट में घंटियां कितनी बार एक साथ बजेंगी, हर चौदह मिनट में एक साथ बजती हैं, हर चौदह मिनट में कितना बजती हैं, एक साथ बजती हैं घंटियां। तो सात घंटे में कुल कितने मिनट होंगे, सात घंटा को मिनट बदलिए, साठ से गुना कर दीजिए, इतने साठ गुना साठ मिनट में घंटियां कितनी बार बजेंगी एक साथ, तो हर चौदह मिनट में एक बार बजती हैं, चौदह से भाग कर दीजिए दोस्तों, चौदह से भाग करेंगे तो कटेगा सात एक कम सात, सात दूना चौदह, दो से काटेंगे, दो से काटिए तो दो से काटेंगे तीस बार में यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, यानी तीस बार में कटेगा, तीस बार में एक साथ बजेंगी, लेकिन तीस बार इसका उत्तर नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि घंटियाँ शुरुआत में एक बार एक साथ बजी हैं, घंटी एक बार शुरुआत में ही एक साथ बजेंगी है, तो आपको एक प्लस करना है, तो तीस प्लस एक इकतीस, इकतीस बार बजेंगी सात घंटे की शिफ्ट में एक साथ। क्लियर है, इकतीस बार इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार। उम्मीद करता हूं कि सभी प्यारे साथियों को सवाल समझ में आ गए होंगे, और सवाल समझ में आया है दोस्तों तो आप लोग कमेंट बॉक्स में वाई लिखेंगे, एक बार सभी लोग टाइप करेंगे फटाफट, एक बार सभी लोग टाइप करेंगे कमेंट बॉक्स में वाई। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, आप लोगों का परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, प्रश्न नंबर तेरह है, और इस प्रश्न में बोला गया है चुनाव वाले क्वेश्चन है, आपके पेपर में चुनाव वाले क्वेश्चन आएंगे ही, ठीक है, बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन होते हैं दोस्तों चुनाव वाले।
चलिए, इसमें कहा गया है एक चुनाव में दो उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं। बासठ परसेंट मत प्राप्त करने वाले उम्मीदवार को एक सौ चौदह, एक सौ चौवालीस मतों के अंतर से निर्वाचित घोषित किया गया। डाले गए कुल मतों की संख्या ज्ञात कीजिए। यह मान लीजिए कि डाले गए मतों की मतों में से कोई भी मत अमान्य नहीं था, सभी के सभी क्या हैं, मान्य हैं, वैध हैं। चलिए दोस्तों समझिए, एक उम्मीदवार ने बासठ परसेंट मत प्राप्त किया है। कितना परसेंट? बासठ परसेंट। एक उम्मीदवार ने दोस्तों बासठ परसेंट मत प्राप्त किया है, तो दूसरा उम्मीदवार कितना पाया होगा? तो आपका जवाब होगा दोस्तों अड़तीस परसेंट, अड़तीस परसेंट। एक उम्मीदवार बासठ परसेंट पाया तो एक उम्मीदवार अड़तीस परसेंट, क्योंकि टोटल मत कितने होते हैं, सौ परसेंट होते हैं। बासठ परसेंट पाया है तो कितने मतों से यह विजयी हो गया, कितने परसेंट मतों से? तो आप देख रहे हैं कि घटा दीजिए आप, बासठ में से अड़तीस घटाएंगे तो कितना बचेगा, बारह में से आठ गया तो बचेगा चार, और पाँच में से तीन गया तो बचेगा दो। चौबीस परसेंट, चौबीस परसेंट मतों से यह विजयी हुआ है, इसका मतलब चौबीस परसेंट मत इसने ज़्यादा पाया है। लेकिन कितने वोट इसने ज़्यादा पाया है, एक सौ चौवालीस। चौबीस का मान दोस्तों एक सौ चौवालीस हो जाएगा। चौबीस का मान दोस्तों क्या होगा, एक सौ चौवालीस। इसको काटेंगे आप, एक परसेंट का मान निकालेंगे तो इसको काटिए, चौबीस से काटेंगे तो चौबीस छक्का एक सौ चौवालीस, एक परसेंट का मान क्या हो जाएगा, छः बार में कटेगा, एक परसेंट का मान दोस्तों छः हो जाएगा। एक परसेंट का मान छः हो जाएगा। तो आपसे पूछा गया है कि आ, कितने टोटल मत हैं, तो मत सौ परसेंट हैं दोस्तों, सौ परसेंट का मान निकाल दीजिए। एक परसेंट का मान अगर छः है तो सौ परसेंट का मान क्या हो जाएगा, सौ गुना छः, छः सौ, छः सौ टोटल मत था, ठीक है, छः सौ इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर एक सही है। इस बात में कोई दिक्कत परेशानी है प्यारे साथियों तो आप लोग हमें बता सकते हैं, पूछ सकते हैं दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, प्रश्न नंबर चौदह, चौदहवां नंबर प्रश्न आपके सामने यहाँ पर दिया गया है। एन दो अंकों की एक सबसे एक बड़ी संख्या है, सबसे बड़ी संख्या है जिसमें, जिसमें तीन, चार और छः से भाग देने पर शेषफल क्रमशः एक, दो और चार बचता है। जब इसी एन को पाँच से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या बचेगा? देखिए दोस्तों, जब हम एक एन एक संख्या है, दो अंकों की बड़ी संख्या है, जब इसको तीन से, चार से और छः से भाग दिया जाता है तो शेषफल कितना कितना बचते हैं? देखिए शेषफल क्या क्या बचता है। शेषफल यहाँ पर दिया गया है, एक बचता है, और फिर दो बचता है और क्या बचता है, चार बचता है। तो आप निकालिए कि वह संख्या है क्या, यानी एन का मान हम निकाल लीजिए, या एन का मान है क्या। तो कैसे निकालिएगा, देखिए जब आपने छः से भाग दिया होगा तो भाग एक बार गया होगा, एक बार मान के चलेंगे एक बार भाग गया था, ठीक है। तो एक बार छः से भाग दिए भाजक हो गया, भाग एक बार गया भागफल हो गया, और चार शेष बच गया, इसका मतलब शेषफल। तो भाज्य निकालने का तरीका क्या होता है, भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल, छः एकम छः, छः एकम छः प्लस चार दस, दस हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पर देखिए चार दही हम चालीस, चार दही हम चालीस दो बयालीस, बयालीस हो जाएगा। इसके बाद ओ तीन से के गुना करिए बयालीस में, तीन दूना छः एक सात हो जाएगा, और तीन चौको बारह यानी एक सौ सत्ताईस, एक सौ सत्ताईस। वह संख्या क्या है दोस्तों, एक सौ सत्ताईस है। वह संख्या क्या निकल गया, एक सौ सत्ताईस निकल गया। अब इस एक सौ सत्ताईस में जब आप भाग देंगे, एक सौ सत्ताईस में जब आप भाग देंगे किससे, पाँच से, तो क्या शेषफल बचेगा, तो पाँच से भाग दीजिए, पाँच दूनी दस, पाँच दूना दस, बचेगा दो, हो जाएगा सत्ताईस, पाँच पच्चे पच्चीस, बचेगा दो, शेषफल क्या बचेगा, तो शेषफल दोस्तों दो बचेगा। क्या बचेगा शेषफल, तो शेषफल दोस्तों दो बचेगा, ऑप्शन नंबर इसका दो सही हो जाएगा, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत है? चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन प्रश्न नंबर पंद्रह। प्रश्न नंबर पंद्रह है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर दिया गया है, और इसमें बोला गया है कि वह न्यूनतम संख्या जो एक पूर्ण वर्ग है और सोलह, बीस और चौबीस संख्याओं में से प्रत्येक द्वारा विभाज्य है। ये बताना है कि वह कौन सा पूर्ण वर्ग संख्या है जो सोलह से भी, बीस से भी और चौबीस से भी पूर्णतः विभाज्य है। वह संख्या बताइए कौन सी संख्या है। तो क्या निकालिए, इसका निकाल दीजिए आप फैक्टर, फैक्टर कर दीजिए। देखिए इसका निकालना है फैक्टर, तो फैक्टर करिए दोस्तों, सोलह बीस चौबीस, सोलह बीस चौबीस का फैक्टर करेंगे, काटिए, दो से काटिए, दो अट्ठे सोलह, दो दहियम बीस, और ये हो जाएगा क्या बारह। फिर दो से काटेंगे, दो चौको आठ, दो पाँचे दस, दो छक्का बारह, दो से काटेंगे, दो दूना चार, पाँच नहीं कटेगा, दो तिया छः, अभी भी दो से कटेगा, एक बार में पाँच नहीं कटेगा, तीन नहीं कटेगा, ठीक है। फिर तीन से काटेंगे तो एक पाँच एक, फिर पाँच से काटेंगे सब एक एक हो जाएगा। तब तक काटते हैं जब तक सभी एक एक ना हो जाएं। अब इसका फैक्टर क्या हो गया, यहाँ से देख पा रहे हैं आप सभी लोग, इसका फैक्टर हो रहा है दोस्तों दो, कितनी बार है, एक दो तीन चार बार दो है, चार बार क्या है दोस्तों दो है, ठीक, और एक बार तीन है, एक बार तीन है और एक बार क्या है, पाँच है, एक बार पाँच है। और ये पूछा गया है कि एक पूर्ण वर्ग है, एक पूर्ण वर्ग है दोस्तों, पूर्ण वर्ग, ये जो संख्या है पूर्ण वर्ग है। तो पूर्ण वर्ग बनने का मतलब यह हो गया कि इसमें दो दो का जोड़ा मिलना चाहिए। क्या मिलना चाहिए, दो दो का जोड़ा। यहाँ पर देखिए दो जो दो दो का जोड़ा मिल रहा है, ये तो क्लियर है, कंप्लीट है। लेकिन तीन एक ही तीन है, इसका दो का जोड़ा बनाने के लिए एक तीन की आवश्यकता है, एक तीन से गुना कर देंगे। पाँच एक ही पाँच है, दो पाँच बनाने के लिए, जोड़ा बनाने के लिए एक पाँच की आवश्यकता है, एक पाँच से गुना कर देंगे। अब इसी का गुना करने के बाद जो आएगा वही उत्तर हो जाएगा। देखिए पाँच पचे पच्चीस, पच्चीस तिया पच्चीस तिया पचहत्तर, पचहत्तर दूना डेढ़ सौ, डेढ़ सौ दूना तीन सौ, तीन सौ हो गया, और तीन दूना छः दूनी बारह, बारह तिया छत्तीस सौ। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, तो छत्तीस सौ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो। ऑप्शन नंबर दो इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा छत्तीस सौ। ठीक है भाई, चलिए आगे चलते हैं। सोलहवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया गया है। तीन संख्याओं संख्याएं क्रमशः तीन चार पाँच के अनुपात में हैं और इनका लघुत्तम समापवर्तक चौबीस सौ है, तो इनका महत्तम समापवर्तक बताइए। इनका लसा क्या हो जाएगा, तीन चार पाँच का लघुत्तम क्या होगा, तो पाँच चौको बीस तिया साठ, और पाँच चौको बीस, बीस तिया साठ, साठ अनुपात इसका लसा होगा। साठ का मान क्या है, तो चौबीस सौ है। साठ का मान क्या है दोस्तों, चौबीस सौ है। तो एक अनुपात का मान क्या हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल, छः से काटिए छः चौको चौबीस चालीस। एक अनुपात का मान दोस्तों चालीस हो जाएगा। तो तीन चार पाँच का मौसम क्या होगा, एक अनुपात, तो एक अनुपात का मान निकालना है, तो एक अनुपात का मान क्या है, चालीस है। चालीस इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर एक। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, प्रश्न नंबर सत्रह। एक परीक्षा में पचहत्तर परसेंट गणित में, पचपन परसेंट अंग्रेजी में, और यदि दोनों में चालीस परसेंट उत्तीर्ण होते हैं और पचास छात्र परीक्षा में अनुत्तीर्ण होते हैं, तो उम्मीदवारों की कुल कुल संख्या बताइए कितनी है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको लगाने हैं दो तरीके होते हैं, या तो आप फेल प्लस फेल माइनस का फेल लगा दीजिए, तो यहाँ से टोटल फेल निकल जाएगा। टोटल क्या निकलेगा, फेल निकलेगा। ठीक है, या तो पास प्लस पास माइनस का पास निकालिए तो क्या निकलेगा, टोटल दोनों विषय में पास निकलेगा। ठीक है, अब ये एक, ये जो एक सिंगल सिंगल विषय में फेल हो रहे हैं उनको जोड़ेंगे, दोनों विषय में जो फेल होते हैं उनको घटाते हैं, या सिंगल सिंगल विषय में जो पास होते हैं उनको जोड़ते हैं और दोनों विषय में जो पास होते हैं उनको घटाते हैं। बस यही तरीका है। अब देखिए यहाँ पर पचहत्तर परसेंट गणित में, पचपन परसेंट अंग्रेजी में उत्तीर्ण होते हैं, लेकिन जो पचास परसेंट, पचास जो दिया है छात्रों की संख्या, ये परीक्षा में अनुत्तीर्ण का दिया है, तो आपको अनुत्तीर्ण का परसेंटेज निकालना होगा। पचहत्तर परसेंट गणित में अगर पास होते हैं तो कितने परसेंट फेल होते हैं, तो बताएंगे पच्चीस परसेंट फेल होते हैं।
पचपन परसेंट अंग्रेजी में पास होते हैं तो कितने फेल होते हैं? तो आपका जवाब होगा सर पैंतालीस परसेंट फेल होते हैं। दोनों विषय में पास होने का कितना है? दोनों विषय में पास होने वाले कितने हैं? चालीस परसेंट हैं, तो फेल होने वाले कितने हो जाएंगे? साठ परसेंट हो जाएंगे दोस्तों। ये टोटल क्या निकल गया? फेल निकल गया। क्या निकल गया? फेल। कितने हो गए देख लीजिए यहाँ से, पाँच पाँच दस और चार दो छः एक सत्तर, सत्तर माइनस साठ यानी कितना? दस परसेंट। कितना भैया? दस परसेंट। दस परसेंट क्या होते हैं? फेल होते हैं। लेकिन फेल होने वाले हैं कितने? पचास, पचास। दस परसेंट का मान पचास है। तो आपसे पूछा गया है कि उम्मीदवारों की कुल संख्या बताइए। एक परसेंट का मान क्या हो जाएगा? पाँच हो जाएगा। एक परसेंट का मान दोस्तों पाँच होगा तो सौ परसेंट का मान पाँच सौ हो जाएगा। पाँच सौ इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो। क्लियर है भैया? पाँच सौ इसका राइट आंसर हो जाएगा। कुल उम्मीदवार कितने हैं तो बताएंगे पाँच सौ कुल उम्मीदवार हैं। क्लियर है? चलिए अगला प्रश्न है अट्ठारह नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर यहाँ पर दिया गया है। अठारहवां नंबर प्रश्न आपके सामने यहाँ पर दिया गया है दोस्तों, और इस प्रश्न में कहा गया है कि कमला का विवाह छः वर्ष पहले हुआ था। कमला का विवाह जो हुआ था दोस्तों छः वर्ष पहले हुआ था और उसकी वर्तमान आयु उसके विवाह के समय की आयु का एक सही एक बट्टे चार गुनी हो गई। तो विवाह के समय उसकी आयु क्या थी? एक सही एक बट्टे चार का मतलब होता है दोस्तों पाँच बटे चार। क्या होता है? पाँच बट्टे चार होता है दोस्तों, पाँच बट्टे चार। यानी हम कह सकते हैं, हम कह सकते हैं दोस्तों कि उसके विवाह के समय यह मैरिज यानी विवाह के समय आयु क्या था? चार अनुपात। आज कितना है वर्तमान में? वर्तमान में कितना है? पाँच अनुपात। तो इसको हम कह रहे हैं चार यक्स विवाह के समय था और आज क्या है? पाँच यक्स है। आज क्या है उम्र? पाँच यक्स है। ठीक है, ये विवाह जो हुआ था छः वर्ष पहले हुआ था, तो आज वर्तमान में जाने के लिए क्या करेंगे आप? छः साल जोड़ेंगे, छः साल जोड़ेंगे यानी चार यक्स प्लस का छः ये किसके बराबर हो जाएगा? पाँच यक्स के बराबर होगा, क्योंकि वर्तमान का आयु, आयु क्या है? पाँच यक्स है। दोनों का अंतर निकालेंगे, यक्स वाले को एक साथ रखेंगे तो ये हो जाएगा यक्स बराबर छः। क्या होगा? यक्स का मान हो जाएगा छः। भैया आप छः, चार को, चार यक्स को इधर लेकर जाएंगे इधर तो माइनस का हो जाएगा पाँच यक्स में से माइनस चार यक्स घटाएंगे तो बचेगा यक्स बराबर छः। यक्स का मान छः हो गया, यक्स का मान छः है। तो दोस्तों इसमें क्या कहा गया, एक बात और बोला गया है, उसके पुत्र की जो आयु है उसकी वर्तमान आयु की दस परसेंट है। उसकी वर्तमान आयु है कितना? पाँच यक्स, तो पाँच गुना छः, पाँच गुना पाँच यक्स उसकी वर्तमान आयु है, तो पाँच गुना छः कर दीजिए, यक्स का मान क्या निकला है? छः निकला है। तो उसकी वर्तमान आयु क्या है दोस्तों? तीस वर्ष है। क्या है कमला की जो वर्तमान आयु क्या है? तीस वर्ष है। अब इसका दस परसेंट किसका उम्र है? इसके पुत्र का उम्र है। इसका दस परसेंट निकाल दीजिए, इसका दस परसेंट का मतलब तीन, तीन, ठीक है। तो उसके पुत्र की आयु क्या है? तीन वर्ष है, जो कि ऑप्शन नंबर एक में दिया गया है। इस बात में कोई दिक्कत परेशानी है भैया बताइए। इस सवाल में आपको कहीं तनिक भर भी दिक्कत परेशानी हो तो आप लोग हमें बता सकते हैं। चले आगे, अगला क्वेश्चन देख लीजिए सभी लोग।
और ये प्रश्न नंबर उन्नीस है जो कि लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। उन्नीस नंबर प्रश्न है दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन है। एक बार सभी लोग इस सवाल को पढ़ेंगे, समझेंगे। कहा गया है कि यक्स प्लस वाई संबंध है वाई प्लस जेड प्लस संबंध है जेड प्लस यक्स बराबर है ग्यारह, तेरह और सोलह संबंध अनुपात में है। तो x plus y plus z का मान दो सौ दिया है, तो जेड का मान बताइए क्या होगा। एक बार यहाँ पर दिमाग लगाएंगे, जब आप इसको सभी को जोड़ेंगे तो एक के संग एक के जो एक ही जो अक्षर है वह दो बार आ जाएगा, तो हम कह सकते हैं कि दो कॉमन लेंगे। देखिए दो एक्स आएगा, दो वाई आएगा, दो जेड आएगा, तो हम दो कॉमन लेंगे तो x plus y plus z हो जाएगा, x plus y plus z. भाई सभी को जोड़ेंगे तो एक के अक्षर दो बार आएगा तो दो कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा इतना, और इसका मान क्या हो जाएगा, इसको जोड़िए छः तीन नौ एक दस, चालीस हो जाएगा, चालीस, क्लियर, चालीस हो जाएगा। यानी दो गुना इसका मान दिया है कितना, इसका मान दोस्तों कितना दिया गया है, तो इसका मान दिया है दो सौ, कितना दिया है दो सौ बराबर चालीस, यानी चालीस अनुपात का मान कितना हो जाएगा दोस्तों, दो गुना दो सौ, ठीक है। इसको काट सकते हैं यहाँ से, चार से काटिए, चार पंजे बीस, यानी एक अनुपात का मान क्या हो जाएगा, पाँच दूना दस, एक अनुपात का मान दोस्तों दस हो गया, क्लियर है। एक अनुपात का मान दोस्तों यहाँ से दस आ जाएगा, इस बात में कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगा आपको। एक अनुपात का मान दस हो गया। और यदि यक्स प्लस वाई संबंधे वाई प्लस जेड संबंधे जेड प्लस यक्स बराबर ग्यारह संबंधी तेरह संबंधी सोलह है और x y x plus y plus z का मान दो सौ दिया है, तो आपसे पूछा है सर जेड का मान क्या होगा। क्या बताया पूछा है आपसे जेड का मान क्या होगा। एक बात जरा दिमाग यहाँ से दिमाग लगाएंगे कि जब आप इसको जोड़ेंगे, आप जब इसको जोड़ेंगे तो भैया जब जोड़ेंगे तो एक ही अक्षर दो बार आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, एक्स दो बार आएगा, वाई दो बार आएगा, जेड दो बार आएगा। यानी जब दो दो बार आएगा तो हम दो को कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा यक्स प्लस का वाई प्लस का z, x plus y plus का जेड। यहाँ तक कोई दिक्कत परेशानी है, बराबर कितना, इसको जो भी इसको भी जोड़ेंगे, इसको जोड़ेंगे तो हो जाएगा चालीस। यानी हम कह सकते हैं दोस्त x plus y plus z बराबर दो से काटेंगे तो हो जाएगा बीस, बीस बार में कटेगा, यानी x plus y plus z बराबर क्या हो जाएगा बीस अनुपात, x plus y plus z अनुपात, x plus y plus z का अनुपात क्या हो जाएगा बीस। जेड का मान निकालना है आपको, तो यहाँ से आप यक्स प्लस वाई का अनुपात घटा देंगे, ठीक है। तो जेड का मान निकालने के लिए यक्स प्लस वाई का अनुपात घटाएंगे तो बीस माइनस का ग्यारह करेंगे तो हो जाएगा नौ, ठीक है। जेड अनुपात का मान क्या हो जाएगा नौ, यानी नौ का अनुपात का मान आपको निकालना है दोस्तों। नौ अनुपात का मान निकालना है तो ऑप्शन भी वही सही होगा जो नौ से विभाज्य होगा। तो नौ से विभाज्य होने वाली संख्या केवल और केवल एक ही है जो कि ऑप्शन नंबर तीन है, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन है और यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। बाकी अगर आप लगाना चाहते हैं तो समझिए, लगाना चाहते हैं दोस्तों तो आप इसको और डिटेल समझ सकते हैं कैसे लगा सकते हैं। देखिएगा देखिए दोस्तों, x plus Y plus Z कितना अनुपात आया, बीस अनुपात। तो बीस अनुपात का मान आपके सामने दिया गया है। बीस अनुपात का मान कितना दिया है, दो सौ दिया है। बीस अनुपात का मान दोस्तों नौ दो सौ है, तो एक अनुपात का मान हो जाएगा दस, एक अनुपात का मान दस है तो नौ अनुपात का मान हो जाएगा नब्बे। क्लियर है? बताइए, कोई दिक्कत परेशानी दोस्तों इस बात में कोई दिक्कत परेशानी है तो आप लोग कमेंट करके जल्दी से बताएंगे। कोई भी दिक्कत परेशानी है तो आप लोग बता सकते हैं। और एक, एक बात और दोस्तों, ये लास्ट क्वेश्चन था तो यही मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं, पीडीएफ अगर आप चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल है Rojgar with Pramod, Rojgar with Pramod, ठीक है। तो Rojgar with Pramod हमारा टेलीग्राम चैनल चैनल है, तो इस चैनल को सभी लोग ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पर आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों। फिर दोस्तों मिलते हैं कल अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।